हेलो फ्रेंड्स, मैं Nitesh Gupta exam trend channel से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं यह यह कहना चाहूँगा कि आप लोग मेरे इस चैनल को जो है अगर वीडियो पसंद करते हैं, लाइक करते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और लोगों से सब्सक्राइब करवाते रहिए, ठीक है। और आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो आज का हमारा टॉपिक होगा हिस्ट्री स्पेशल और यह अट्ठावन नंबर का पार्ट है, ठीक है। और आज का जो हमारा टॉपिक है यह औरंगजेब हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। तो आइए औरंगजेब में आए हुए सारे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। आज का हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन है वह यह है कि किस मुगल बादशाह का दो बार राज्याभिषेक हुआ था। तो दोस्तों औरंगजेब जो रहता है इसका राज्याभिषेक कुल दो बार हुआ था। आइए थोड़ा डिटेल में जाते हैं, देखते हैं कि कैसे इसका राज्याभिषेक जो है यह दो बार कैसे हुआ। मुगल बादशाह औरंगजेब का राज्याभिषेक दो बार हुआ था। उसका पहला राज्याभिषेक दोस्तों दिल्ली में 31 जुलाई सोलह को हुआ था। कब? 31 जुलाई सोलह को हुआ था। और उसका दूसरा राज्याभिषेक जो है यह खजवा एवं देवराई के युद्ध में सफल होने के बाद दिल्ली में ही 15 जून सोलह को हुआ। कब हुआ? दिल्ली में ही जो है पंद्रह जून सोलह सौ उनसठ को हुआ था, ठीक है। उसका इसके साथ साथ आगे देखते हैं, अब्दुल मुजफ्फर मुहिउद्दीन मोहम्मद औरंगजेब बहादुर आलमगीर पादशाह गाजी की उपाधि इसने धारण की थी। किसने? औरंगजेब ने, ठीक है। एक बार फिर से देखिए इसकी उपाधि को, अब्दुल मुजफ्फर मुहिउद्दीन मोहम्मद औरंगजेब बहादुर आलमगीर पादशाह गाजी की उपाधि धारण कर वह मुगल बादशाह के सिंहासन पर आसीन हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता था? तो दोस्तों औरंगजेब को जो है ना इसे जिंदा पीर कहा जाता था और इसके साथ साथ इसे शाही दरवेश भी कहा जाता था। आइए देखते हैं औरंगजेब को, औरंगजेब जो कुछ दूसरों पर लागू करना चाहता था उसका वह स्वयं अभ्यास करता था। चाहे वो एक हम जो भी कह लें, कोई सा भी सिस्टम होता है ना, एक सिस्टम को बनाना, चाहे वो गलत हो चाहे सही हो, पहले उसको वह खुद अपने ऊपर जो है लागू करता था और उसका अभ्यास करता था और उसके बाद जो है दूसरों के ऊपर लागू करता था, ठीक है। उसके व्यक्तिगत जीवन का नैतिक स्तर जो है यह ऊंचा था और वह अपने युग के प्रचलित पापों से दृढ़तापूर्वक अलग रहता था। इस प्रकार उसके समकालीन उसे शाही दरवेश समझते थे और मुसलमान जो हैं उसे जिंदा पीर के रूप में मानते थे। क्या मानते थे? जिंदा पीर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा, धर्मट का युद्ध किनके बीच लड़ा गया? तो दोस्तों धर्मट का युद्ध जो है यह औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच लड़ा गया था। किसके किसके बीच? औरंगजेब और जो है दारा शिकोह के बीच लड़ा गया था। मध्य प्रदेश में स्थित उज्जैन के निकट धर्मट नामक स्थान, ठीक है, धर्मट नामक स्थान पर 15 अप्रैल सोलह को औरंगजेब तथा दारा शिकोह के मध्य युद्ध हुआ। किसके किसके बीच? औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच जो है युद्ध हुआ था। कब? 15 अप्रैल सोलह को। दोस्तों एक चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगा, हिस्ट्री में जहाँ भी डेट मिल जाना बहुत ज़रूरी होता है। आप लोग एक कागज़ पे नोट करते रहिए, रहा करो, जब भी डेट मिले ना एक कागज़ पे नोट करो कि इस इस डेट को ये हुआ था, ठीक है, और नोट करके जो है लगा दो कभी भी, ठीक है। चाहे जितनी बार आप जैसे एक बार नोट किए, दोबारा पढ़ने जा रहे हो, दोबारा कहीं भी ऐसे रब, रब बुक पे ऐसे ही लिख दो दोबारा कितने तारीख को हुआ था। बार बार लिखने से क्या होता है ना, चीज़ें याद होती हैं, माइंड में सेट होती हैं, ठीक है। तो अगर आप हज़ार बार पढ़ रहे हो तो हज़ार बार डेट नोट करो, कहीं भी जहाँ जगह मिल जाए नोट कर दो फटाक से। और एक इंपॉर्टेंट डायरी बना लो जिसपे आपके सारे डेट जो है, कभी भी डेट आता है हिस्ट्री में, जियोग्राफी में, किसी भी लाइफ में कोई सी भी इंपॉर्टेंट डेट मिले उसको नोट करो और उसमें डायरी में रखे रहो, ताकि जब भी आपको डेट ढूंढना हो तो आपको जो है कहीं पे जाना ना हो, किताब नहीं ढूंढना हो, विकीपीडिया नहीं जाना हो, नेट नेट का यूज नहीं करना हो, ईजिली आप अपने नोट से उस डेट को खोज लो, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, और इसके साथ साथ पता है क्या होता है, अगर आप एक डायरी में नोट करके रखे हो ना, अगर कहीं पे गलत मिल जा रहा है या कहीं पे दूसरा डेट मिल जा रहा है उसी काम के लिए, कहीं कहीं होता है ना, विकीपीडिया पे अलग मिलेगा, भारत कोश पे अलग मिलेगा, किताब में अलग मिलेगा, एनसीईआरटी में अलग मिलेगा, घटना चक्र में अलग मिलेगा, तो हर जगह पे डेट अलग अलग राइटर होते हैं, अलग अलग डेट डाल देते हैं, किसी को क्लियर तो है नहीं, ठीक है। तो इसलिए जो है कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है एग्जाम में। और ये जितने भी डेट मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ये डेट ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि बिल्कुल सही आएगा, ठीक है, क्योंकि यह जो भी डेट है यह जो है गवर्नमेंट के माने हुए डेट हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, इस युद्ध में जोधपुर के राजा जसवंत सिंह ने दारा शिकोह की तरफ से तथा मुराद ने औरंगजेब की तरफ से भाग लिया था। कौन किसकी तरफ से? जोधपुर के राजा जसवंत सिंह रहते हैं और दारा शिकोह, ये दोनों लोग जो है एक साइड रहते हैं, और मुराद और औरंगजेब जो रहता है ये दोनों एक एक तरफ रहते हैं, ठीक है। धर्मट युद्ध ने औरंगजेब की स्थिति काफी सुदृढ़ बना दिया एवं शाही सेना के प, की पराजय से दारा शिकोह की दुर्बलता प्रकट हुई। हारता कौन है? तो दारा शिकोह, बोले तो जसवंत सिंह और दारा शिकोह ये हार जाते हैं और मुराद और औरंगजेब जो है जीत जाते हैं इस युद्ध में, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं मोहम्मद शहजादा जिसने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया था, तो कौन था? सुलेमान शिकोह, ठीक है। कौन? सुलेमान शिकोह। उत्तराधिकारी के युद्ध में औरंगजेब से पराजित दारा शिकोह के पुत्र शहजादे सुलेमान शिकोह ने श्रीनगर गढ़वाल के शासक पृथ्वी सिंह के यहाँ शरण ली थी, ठीक है। लेकिन उसने उत्तराधिकारी मेदिनी सिंह ने उसे औरंगजेब को सौंप दिया, ठीक है।
पहले कौन था? यहाँ का जो राजा रहता है, यहाँ पे पृथ्वी सिंह रहते हैं, ठीक है? और उन्हीं के यहाँ पे जो है शहजादे सुलेमान सिको जो रहते हैं, यह औरंगज़ेब से बचते हुए जो है इन्हीं के यहाँ शरण लेके छिपे रहते हैं। लेकिन पृथ्वी सिंह के बाद इसके उत्तराधिकारी यहाँ के मेदिनी सिंह हो जाते हैं। कौन? मेदिनी सिंह हो जाते हैं। तो मेदिनी सिंह जो रहते हैं, यह क्या करते हैं, जो है शहजादे सुलेमान सिको को जो है औरंगज़ेब को ले जाके सौंप देते हैं, ठीक है। सुलेमान सिको को ग्वालियर के किले में बंद कर दिया गया और वहाँ से उसको अफीम खिलाकर मार डाला गया, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, मुगल सम्राट जिसने सर्वाधिक संख्या में हिंदू अधिकारियों की नियुक्ति की थी, उसका क्या नाम था? तो औरंगज़ेब। इस क्वेश्चन के बारे में हम लोग अभी लास्ट में डिस्कस करेंगे, ठीक है। लास्ट में इस चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे, एक बार फिर से पढ़ लीजिए। मुगल सम्राट जिसने सर्वाधिक संख्या में हिंदू अधिकारियों की नियुक्ति की थी, उसका क्या नाम था? तो औरंगज़ेब नाम था, ठीक है। इसने सबसे ज़्यादा हिंदू अधिकारियों को जो है नियुक्ति किया था। तो अभी लास्ट में इस क्वेश्चन को फिर से थोड़ा डिस्क्राइब करके देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, औरंगज़ेब किस पुत्र ने विद्रोह करके राजपूतों के विरुद्ध अपने पिता की स्थिति दुर्बल कर दी थी? क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है कि औरंगज़ेब का ऐसा कौन सा पुत्र था जिसने उसी के खिलाफ विद्रोह कर दिया और विद्रोह करके उसकी स्थिति को दुर्बल कर दी थी। तो अकबर एक इसका जो है औरंगज़ेब के पुत्र रहता है जिसका नाम क्या रहता है? अकबर नाम रहता है, ठीक है। जो है तो अकबर जो है यह उसकी औरंगज़ेब की स्थिति को जो है दुर्बल कर देता है, ठीक है। पूरा नाम इसका रहता है सुल्तान मोहम्मद अकबर। आइए देखते हैं इसके बारे में थोड़ा डिटेल में जाते हैं। औरंगज़ेब के पुत्र मोहम्मद अकबर ने सोलह सौ इक्यासी ईस्वी में विद्रोह करके राजपूतों के विरुद्ध अपने पिता की स्थिति जो है कैसी कर दी? दुर्बल कर दी थी, ठीक है। अकबर राजपूतों के विरुद्ध लड़े जाने वाले युद्ध से निराश हो गया। क्या हो गया? निराश हो गया। उसे अपने पिता की धर्मांधता की नीति की सफलता में विश्वास नहीं था और विचारों से वह उदार था, ठीक है। उसी अवसर पर मेवाड़ के राणा राज सिंह और राठौर नेता मारवाड़ के दुर्गादास ने उसके सामने प्रस्ताव रखा कि यदि वह अपने को भारत का बादशाह घोषित कर दे तो मेवाड़ और मारवाड़ दोनों की सेनाएँ उसकी सहायता करेंगी। दुर्गादास ने अकबर को अपने संरक्षण में रखा, ठीक है। कहाँ रखा? अपने संरक्षण में रखा। राजपूताना तथा खानदेश की कठिन यात्रा की मुगल सेना से उसकी रक्षा की और उसे शिवाजी के पुत्र संभाजी के दरबार में पहुँचाने में सफलता पाए, ठीक है। सोलह सौ बयासी ईस्वी में औरंगज़ेब स्वयं अकबर का पीछा करता हुआ दक्षिण भारत गया। कहाँ गया? दक्षिण भारत। लेकिन अकबर फारस भाग गया और वहीं पर औरंगज़ेब की अंतिम काल में अकबर की मृत्यु हुई, ठीक है।
अकबर की मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, औरंगजेब ने जोधपुर के शासक जसवंत सिंह को सोलह ईस्वी के धर्मट के युद्ध में पराजित किया था। धर्मट किस राज्य में स्थित है? तो यह दोस्तों मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है। धर्मट का जो युद्ध होता है, अभी हम लोग पीछे चर्चा किए हैं धर्मट के युद्ध के बारे में, ठीक है। तो यह कहाँ पे होता है, जो है कहाँ पे जगह पड़ता है धर्मट? मध्य प्रदेश में पड़ता है। मैंने आपको क्वेश्चन में डिस्क्राइब भी किया है कि मध्य प्रदेश में स्थित उज्जैन के निकट जो है यह धर्मट नामक जगह पड़ता है, ठीक है। तो यह भी क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं, किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? तो दोस्तों औरंगजेब जो है इसके टाइम पीरियड में सर्वाधिक हिंदू सेना थे। ये क्वेश्चन भी मैं पीछे डिस्कस किया हूँ अभी भी आपसे कि वह क्वेश्चन कुछ इस टाइप से था कि मुगल सम्राट जिसने सर्वाधिक संख्या में हिंदू अधिकारियों की नियुक्ति की थी उसका क्या नाम था? ऐसे आया था क्वेश्चन, तो उसका नाम औरंगजेब था। और मैंने कहा था कि लास्ट में हम लोग इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, तो यह आज का आखिरी क्वेश्चन होगा। और इसमें हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कि जो है किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? तो औरंगजेब, ठीक है। औरंगजेब के शासनकाल के दौरान मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे। उसके काल में कुल सेनापतियों में 33% हिंदू थे। कितने प्रतिशत? जो है कुल 33% जो है हिंदू थे, जिसमें मराठों की संख्या आधे से अधिक थी। ज़्यादातर करके क्या थे? मराठे थे। यह दोस्तों क्या है, आपको क्या लग रहा है क्यों मराठों की संख्या ज़्यादा थी? तो सिर्फ इसलिए क्योंकि हमेशा मुगल और मराठों की पट्टी नहीं थी, हमेशा दोनों में युद्ध होता था। और अगर औरंगजेब अच्छा पैसा दे के अगर मराठों को लगता है तो मराठों को मराठों से लड़ाएगा और जो है मराठे मारे जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए जो है वह हिंदुओं को ज़्यादा रखता था, ठीक है। तो 33% जो है कितने क्या रहते थे, हिंदी रखा, हिंदू रखा था, ठीक है। अकबर के काल में जबकि यह अनुपात केवल 16% था, कितना? 16% था। और शाहजहां के टाइम पीरियड में जो है 24%, 24%, और औरंगजेब के टाइम में 33%, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों कि हम लोग लास्ट टाइम वीडियो में पढ़े थे शाहजहां के बारे में। औरंगजेब जो रहता है यह शाहजहां का पुत्र है। तो एक बार इस चीज़ को भी हम लोग फिर से शाहजहां की फैमिली देखते हैं क्या है। तो शाहजहां की कुल पत्नियों के बारे में जानते हैं, ठीक है। शाहजहां की कुल कितनी पत्नियां थीं, यहाँ से भी कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है एग्जाम में, ठीक है। तो एक बार जानिएंगे तो कुछ अच्छा सब कुछ मालूम होना चाहिए, ठीक है। कौन-कौन सी पत्नियां थी शाहजहां की? कंदाहारी बेगम, अकबराबादी महल, मुमताज महल, हसीना बेगम, मोती बेगम, कुदसिया बेगम, फतेहपुरी महल, सरहिंदी बेगम और श्रीमती मन भावी थी, ठीक है। इतनी जो है पत्नियां थी किसकी? शाहजहां की, ठीक है। और बच्चों की बात करें कि शाहजहां के कितने पुत्र थे, तो पुत्र और पुत्री को मिला के देखते हैं।
क्या क्या नाम थे उनके? पुरुहू नार बेगम, ठीक है? उसके बाद जहाँ आरा बेगम, दारा शिकोह, शाह सुजा, रोशन आरा बेगम, औरंगज़ेब, मुराद बख्श और गौहरा बेगम। इतने जो है बच्चे थे जिसमें से यह औरंगज़ेब को मैंने हाईलाइट किया हुआ है। औरंगज़ेब जो है यह उत्तराधिकारी बनता है। क्या बनता है औरंगज़ेब? उत्तराधिकारी बनता है, ठीक है? तो इस वजह से हम लोग अब जो पढ़ रहे हैं, यह जो है औरंगज़ेब का कार्यकाल, औरंगज़ेब के टाइम पीरियड के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है? और नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों, जिस, जैसे मैंने इस पार्ट में लास्ट में आपको शाहजहाँ के बारे में उसका फैमिली बैकग्राउंड बताया हूँ, उसी तरह से लास्ट में मैं आपको औरंगज़ेब के बारे में जो है उसका पूरा फैमिली बैकग्राउंड बताऊँगा। क्या होता है ना कि जब रिलेशन पता होते हैं, जैसे अब इसके बच्चे हैं, ठीक है? इसके बच्चे हैं, अब कहीं पे आगे चल के आपको ये भी मिल जाएगा जहाँ आरा बेगम, यह जो है इसकी जो है सबसे बड़ी लड़की रहती है, ठीक है? सबसे बड़ी तो ये रहती है, लेकिन किताब में इसको भी दिया है बड़ी, ये सेकंड नंबर की रहती है, ठीक है? तो कभी-कभी क्वेश्चन में ये भी कंफ्यूजन हो जाता है कि कौन सबसे बड़ा था, कौन किसका पुत्र था, कितने बच्चे थे, कितनी बीवियाँ थी। आप लोग तो केवल एक ही दो लोग के बारे में जानते रहेंगे, जैसे कि मुमताज़ बेगम, हसीना बेगम, ठीक है? लेकिन सारे लोगों को जानना जरूरी है, ठीक है? तो उसी तरह से जब हम लोग औरंगजेब की बात करेंगे तो उसके पूरे फैमिली बैकग्राउंड को देखेंगे, ठीक है? तो आज के लिए इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you friends, thank you so much.